नमस्कार दोस्तों, आज के वीडियो में बात करेंगे एक ऐसे ही कॉइन की और कुछ ऐसे ट्रेंड्स की जिन पर आपको थोड़ा फोकस करना चाहिए, क्योंकि ये अभी के समय में ऑलमोस्ट यहाँ पर 5x से लगाकर 10x तक का प्रॉफिट निकाल कर दे रहे हैं इन्वेस्टर्स को। मतलब यहाँ पर हम बात कर रहे हैं 500 से 1000% तक का प्रॉफिट ये कॉइन्स निकाल रहे हैं। और यहीं आपको एक कॉइन देखने को मिलेगा जो हम आपके साथ इस वीडियो में शेयर भी कर रहे हैं, जो अभी यहाँ पर लगभग पाँच से छः दिन पहले ही अवेलेबल हुआ है। और यहाँ पर ये इनू कॉइन है, मतलब यहाँ पर मीम कॉइन है, लेकिन जिस ब्लॉकचेन पर बेस्ड है, जैसा आपने देखा था यहाँ पर ईटीएच की ब्लॉकचेन की अगर हम बात करें, इसको यहाँ पर कॉम्पीट करते हुए नजर आ रहे हैं सोलाना एवेलॉन्च, क्योंकि यहाँ पर ईटीएच पर जो ट्रांजैक्शन फीस है वो काफ़ी ज़्यादा है। और एवेलॉन्च की अगर हम बात करें, सोलाना यहाँ पर टाइमिंग भी कम ले रहा है और उसके साथ ही गैस फीस भी कम है, इस वजह से यूज़र्स वहाँ पर उनका यूज़ कर रहे हैं और उनके ब्लॉकचेन पर यहाँ पर काफ़ी सारे मीम कॉइन्स आ रहे हैं। अभी आपने देखा होगा सोलाना की ब्लॉकचेन पर बेस्ड जो टोकन था BONK को, उसने यहाँ पर ऑल टाइम हाई क्रिएट कर लिया, अच्छा खासा बढ़ गया, लगभग सेवेंटी एक्स तक का प्रॉफिट यहाँ पर निकाल कर दिया है, सात हज़ार परसेंटेज तक का। और यहाँ पर एक और कॉइन हम आपके साथ शेयर कर रहे हैं जो अवेलेबल अभी हुआ है एवेलॉन्च की ब्लॉकचेन पर ये कॉइन है और उसके साथ ही यहाँ पर इसके प्राइस में अच्छी खासी हाइप देखने को मिल रही है। छः जीरो के साथ ये बना हुआ था तीन जीरो तीन फोर थ्री के लेवल पर, और उसके बाद अगर आप देखें एक जीरो को किल कर दिया है, टू नाइन के लेवल पर आ चुका है। हम यहाँ पर प्राइस की जो बात कर रहे हैं वो भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर ग्यारह दिसंबर की हम बात कर रहे हैं, ग्यारह दिसंबर से यहाँ पर इसकी जो प्राइस लेवल है आप देख सकते हैं नाइनटीन्थ ऑफ दिसंबर को यहाँ पर कहाँ पहुँच गया। अगर हम मार्केट कैप की बात करें तो मार्केट कैप यहाँ पर अभी आपको देखने को मिलेगा इसका 196 मिलियन डॉलर। अगर हम वॉल्यूम की बात करें तो वॉल्यूम देखने को मिलेगा 54 मिलियन डॉलर, वॉल्यूम बेसिस पर 122 नंबर पर आ चुका है। और अगर हम मार्केट कैप के बेसिस पर भी देखें 241 में इंटर कर चुका है। अभी आप ये सोच रहे होंगे कि यहाँ पर इसका प्राइस बढ़ रहा होगा, काफ़ी ज़्यादा बढ़ चुका है, तो क्या एंट्री बन सकती है। हम इस कॉइन की बात कर रहे हैं वो है सी ओ क्यू। अगर हम सी ओ क्यू पर प्राइस देखें zero point triple zero double zero two eight के लेवल पर है। अगर हम बात करें यहाँ पर लास्ट फाइव डेज़ की तो यहाँ पर प्राइस बढ़ा हुआ है, लगभग पाँच सौ पैंसठ परसेंट यहाँ पर प्राइस जो है लास्ट कुछ दिनों में बढ़ गया है। ऑलमोस्ट यहाँ पर एट टू टेन डेज़ में ये प्राइस बढ़ा हुआ है, मतलब अभी तक ये फाइव एक्स तक का प्रॉफिट निकाल कर दे चुका है इन्वेस्टर्स को। लेकिन अभी भी ये शुरुआत है, क्योंकि इसी प्रकार से BONK भी यहाँ पर बढ़ा था और BONK को लेकर भी काफ़ी सारी यहाँ पर बातें हो रही थी कि इसके प्राइस डाउनफॉल देखने को मिलेगा। उसके बाद अलग अलग एक्सचेंजेस पर वो अवेलेबल हुआ और नया रिकॉर्ड यहाँ पर क्रिएट कर दिया। तो अभी भी इसकी शुरुआत ही है, 85% वॉल्यूम यहाँ पर देखने को मिल रहा है। अगर हम सप्लाई की बात करें तो सप्लाई यहाँ पर ट्रिलियंस में देखने को मिलेगा। टोटल सप्लाई यहाँ पर आप देख सकते हैं ट्रिलियंस में अवेलेबल है। और एक अच्छी चीज़ ये है कि यहाँ पर सर्कुलेटिंग में जो सप्लाई है वो हंड्रेड परसेंट अवेलेबल हो चुका है, मतलब टीम के पास यहाँ पर नहीं है। ऑल टाइम हाई यहाँ पर वन आवर पहले इसने क्रिएट किया है, ऑल टाइम लो से लगभग यहाँ पर बारह परसेंट जो पाँच दिन पहले इसने लोवेस्ट लेवल क्रिएट किया था उससे लगभग यहाँ पर इसका जो प्राइस है वो ट्वेल्व एक्स ऊपर चल रहा है। तो एक चीज़ ये है कि आपको थोड़ा यहाँ पर ध्यान भी देना है, प्राइस अच्छा खासा ऊपर चल रहा है, लेकिन इसको लेकर मार्केट में एक न्यूज़ भी आई हुई है जहाँ पर एक ट्रेडर ने 454 डॉलर को लगभग यहाँ पर 2.19 मिलियन डॉलर में कन्वर्ट कर लिया, जहाँ पर उसने COQ को परचेज़ किया था और COQ ने उसको कितना यहाँ पर प्रॉफिट निकाल कर दिया वो आप देख सकते हैं, एक अच्छा खासा प्रॉफिट। मतलब यहाँ पर उसने एवेक्स थे जो उसके पास चार सौ चौपन डॉलर के AVX को 17.26 AVX को यहाँ पर उसने दिया और उसके बदले उसने बाय किए 4.86 ट्रिलियन COQ, सात एड्रेसेस से यहाँ पर इसने ये बाय किया और उसके बाद इसे यहाँ पर सेल भी किया और सेल करके एक अच्छा खासा प्रॉफिट यहाँ पर अर्न कर लिया। करेंटली अगर हम देखें यहाँ पर इसका जो प्रॉफिट है वो आप स्क्रीनशॉट के थ्रू देख सकते हैं। ये न्यूज़ भी यहाँ पर मीडिया में काफ़ी ज़्यादा वायरल होते हुए नजर आ रही है और OKX को लेकर भी ये रूमर है कि OKX भी इसे अवेलेबल कर सकता है, क्योंकि अगर हम मार्केट्स की बात करें अभी किस किस मार्केट पर यह अवेलेबल हुआ है, kucoin ने यहाँ पर USDT के पेयर में अवेलेबल कर दिया। अगर आप kucoin का यूज़ नहीं करते हैं, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। बीटगेट पर भी अवेलेबल है, बीटगेट का प्लेटफॉर्म भी अच्छा है, USDT के पेयर में यहां पर भी आपको मिल जाएगा, बीट ट्रू पर भी अवेलेबल है और उसके साथ ही ज़्यादातर एक्सचेंजेस पर अभी तक नहीं आया हुआ है, तो एक्सचेंजेस अवेलेबल कर सकते हैं और एक्सचेंजेस अवेलेबल करेंगे तो वॉल्यूम क्रिएट होगा, क्योंकि अभी लोगों को पता चल रहा है लेकिन कहाँ से बाय करना है उनके पास अभी प्लेटफॉर्म्स नहीं है, तो वहाँ पर अगर ये प्लेटफॉर्म पर अवेलेबल होते हैं अलग-अलग तो उसके प्राइस पर जो इम्पैक्ट है वो देखने को मिल सकता है। और इसी वजह से यहाँ पर अगर हम इस COQ की बात करें, ये किसकी ब्लॉकचेन पर बेस्ड है, तो आप यहाँ पर सर्च भी कर सकते हैं, CMC पर जाकर चेकआउट करेंगे तो आपको ये क्लियर हो जाएगा। COQ जो है वो यहाँ पर मीम कॉइन है जो AVX की ब्लॉकचेन पर बेस्ड है, जिसका यूज़ केस बढ़ रहा है। AVX का प्राइस अगर हम देखें लगभग 10% बढ़ा हुआ है और AVX के साथ साथ यहाँ पर उसके मीम कॉइन्स पर भी इंपैक्ट देखने को मिल रहा है। तो इस प्रकार के कैटेगरी का ऑप्शन आपको CMC पर मिल जाएगा, जहां से आप जो ब्लॉकचेन है उस पर बेस्ड मीम टोकन्स को ढूंढ सकते हैं। COQ एक अच्छी चॉइस हो सकता है, लेकिन यहाँ पर DYOR मतलब डू योर ओन रिसर्च, आपको अपनी खुद की रिसर्च करना है उसके बाद ही, क्योंकि रिस्क है, लेकिन रिस्क है और उसके साथ ही रिवॉर्ड भी है। मीम टोकन्स में यही एक फ़ायदा है, रिस्क के साथ रिवॉर्ड भी होता है, तो आपको यहाँ पर थोड़ा सोच समझ के इन्वेस्टमेंट करना है। हम कोई इन्वेस्टमेंट एडवाइस नहीं दे रहे हैं, बस आपके साथ यहाँ पर ये कॉइन शेयर कर रहे हैं, क्योंकि अभी भी यहाँ पर ये शुरुआती स्टेज में देखने को मिल रहा है। और कोई भी अपडेट के लिए दोस्तों चैनल से जुड़ जाएँ, टेलीग्राम को भी ज्वाइन कर लें। Thank you.